lal kitab के उपायों को करते समय किस तरीके की सावधानियां बरतनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग remedies करते हैं लेकिन उनको पता नहीं होती कि उपाय को करते समय कुछ सावधानी, जैसे बहुत सारे लोग, जैसे पंडित कोई बोलता है कि आप मंत्र पढ़ते टाइम आप शुद्ध वातावरण में बैठे, आप साफ कपड़े पहने, तो कुछ ऐसी चीज़ें जो लाल किताब का जो रेमेडी है उसको करते टाइम सावधानियां बरतनी चाहिए।
lal kitab 100% साइंस है। जिस प्रकार से आप कोई दवा दारू लेनी हो तो आप नहाए हुए या नहीं नहाए हुए कोई उससे फ़र्क नहीं पड़ता, इसी तरह से lal kitab ke upay के पहले आपको ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, lal kitab में अगर कोई मंदिर का उपाय है, गुरुद्वारे का है, आपने वहाँ जाना है तो नेचुरली बात है वो आपकी अपनी श्रद्धा भी, आपके अपने संस्कार भी, आप नहा धो करके ही जाएंगे। वरना lal kitab के लिए तो जो खास चीज़ है, जो उपाय कहा गया है कि दिन के वक्त में करना है वो दिन के वक्त में ही करना है, जो कहा गया है सांझ के वक्त में करना है वो सांझ के वक्त में ही करना है। रात के उपाय हम इन केस इमरजेंसी करवाते हैं, नहीं तो वो वर्जित होते हैं। रात के उपाय होते हैं चंद्र ग्रहण के, तो चंद्र ग्रहण जिस अवधि से लेके जिस अवधि तक का है उसके मध्य के अंदर चंद्र ग्रहण का उपाय रात्रि में करना होता है, क्योंकि वो लगता ही रात्रि में, ठीक है ना। तो यही है बस। और एक इसका खास है कि जो बड़े उपाय होते हैं 43 दिन के या 43 हफ्ते के, उनके लिए हम ये कहते हैं कि चौथ, नौवीं और चौदस को ये मत शुरू करो, क्योंकि चौथ, नौवीं और चौदस को जो बिजनेस शुरू किया जाता है, जो भी लाभ के लिए चीज़ लंबी चलने वाली हो वो शुरू की जाती है या उपाय शुरू किया जाता है, वो बीच में ब्रेक ज़रूर होता है, वो कभी पार नहीं होता। तो इसीलिए चौथ, नौवीं, चौदस का निकला हुआ मुहूर्त lal kitab के अंदर निषेध होता है कि इसको मत मानो, यही है।
बस यही एक सावधानी है। तो जितनी भी भ्रांतियां हैं lal kitab को लेकर कि lal kitab की remedies जो है वो टोटका है या फिर उसको करते समय बहुत सारी सावधानियां बरतनी चाहिए, जैसा कि हमें गुरुदेव जी ने बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, वो एक प्योर साइंस है जिन्होंने अपने 30 से ज़्यादा सालों के एक्सपीरियंस के बाद आप लोगों के लिए लाया है।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.